हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग क्लास नाइन्थ हिस्ट्री का चैप्टर थ्री पढ़ रहे हैं बच्चों, जिसमें हमें पढ़ना है फ्रांस की क्रांति के बारे में। और उन्हीं सब आ, मतलब वो जो क्रांति क्यों हुआ था उसके कारण के बारे में जान रहे थे बच्चों। तो उन्हीं कारणों में से हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जो वहाँ के जो बौद्धिक कारण था कि वहाँ के कौन-कौन से ऐसे स्कॉलर्स थे जो जिन लोगों ने फ्रांस की जनता को जागरूक किया, डेमोक्रेसी के बारे में बताया कि डेमोक्रेसी क्या होता है, अगर वहाँ पे डेमोक्रेसी आती है तो आ, मतलब जनता के लिए कितने अच्छा कार्य होगा और वहाँ के राजा के द्वारा जनता का कितना शोषण किया जा रहा है उसके बारे में बताया गया था। और धार्मिक, व्यक्तिगत और धार्मिक कारण के बारे में भी हम लोगों ने देखा था। इस वीडियो में इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे बच्चों अगला जो मतलब रीजन था फ्रांस की क्रांति होने का, वो था बच्चों विदेशी घटनाओं का प्रभाव। यानी कि फ्रांस की जनता पे विदेश में जो घटनाएं घट रही थी उसका फ्रांस की जनता पे क्या प्रभाव पड़ा उसके बारे में देखते हैं बच्चों। तो जैसा कि आपको पता हो, होगा कि इंग्लैंड में क्या हुआ था, गौरवपूर्ण क्रांति हुआ था। क्या हुआ था बच्चों? इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति। अब बोलिएगा कि ये गौरवपूर्ण क्रांति क्या होता है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि सन सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में ईस्वी की इंग्लैंड की महान क्रांति हुई थी जिसको ग्लोरियस रिवॉल्यूशन बोलते हैं, एवं उसके द्वारा वैधानिक शासन की स्थापना ने फ्रांस में भी राजनैतिक, राजनैतिक परिवर्तन का मार्ग प्रशस्त किया। अब इसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं बच्चों। देखो सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में क्या हुआ था फ्रांस में, इंग्लैंड में ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ था। अब बोलिएगा कि ग्लोरियस रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन भी क्या कोई ग्लोरियस हो सकता है? तो जी हाँ बिल्कुल। वहाँ की जनता जब आ, मतलब अपने राजा के खिलाफ विरोध करना शुरू किया तो वहाँ के राजा जो है वो बिना किसी आ, मतलब जनता को दबाए, बिना किसी जनता को मारे हुए जनता की बातों को एक्सेप्ट कर लिया था। बोला कि ठीक है यहाँ पे डेमोक्रेसी चाहिए ना, चलो डेमोक्रेसी होगा, आप ही की बातों बात, बात जो है वो चलेगा। और बिना किसी का एक भी खून, एक ही बूंद खून बहे हुए ये जो क्रांति है वो समाप्त हो जाता है और अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर लेता है। इसलिए इंग्लैंड में जो इस प्रकार की क्रांति हुई थी उसको क्या बोलते हैं बच्चों? ग्लोरियस रिवॉल्यूशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्लोरियस रिवॉल्यूशन। तो ये एक घटना जो है वो कब हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। और कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था। ये आपको याद रखना है। आगे देखो तो ये तो एक घटना हुआ, यानी कि सोच करके देखो कि उसके फ्रांस के बगल में इंग्लैंड है, तो इंग्लैंड में वहां की जनता जब अपने राजा के खिलाफ, रानी के खिलाफ विद्रोह किया, आंदोलन किया, रिवॉल्यूशन किया, तो वहां के जो राजा हैं वो मान गए जनता की बातों को। और लेकिन फ्रांस के एक, एक, एक राजा था फ्रांस का जो मान ही नहीं रहा था। तो जब इंग्लैंड में ऐसा हुआ तो फ्रांस के लोग क्या हो गए, मोटिवेट हो गए कि अरे देखो इंग्लैंड के लोगों ने विद्रोह किया अपने राजा रानी के खिलाफ, अपने राजतंत्र के खिलाफ, तो वहां पे सारी बातों को मान लिया गया, तो मेरे जो राजा है वो क्यों नहीं बातों को मान रहा है। तो ये भी एक घटना उसको प्रभावित किया। उसके बाद है अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम, यानी कि अमेरिका में जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था जिसके बारे में हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ा है, वो भी क्या किया, फ्रांस की जनता को मोटिवेट किया। जैसे अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने इंग्लैंड के विरुद्ध भाग लिया था, जिस, जिससे वहाँ गणतंत्रात्मक जो शासन व्यवस्था है उसकी स्थापना हुआ था। फ्रांस की जनता के लिए यह प्रेरणा का स्रोत, प्रेरणा स्रोत का कार्य किया। इससे एक और भी तरह की क्रांति को बल मिला। इसमें अत्यधिक धन व्यय ने क्या करा कि इस, इसमें अत्यधिक धन व्यय ने फ्रांस के आर्थिक स्थिति को इतना दयनीय, दयनीय बना दिया कि उसे संभालना देश के लिए असंभव बन गया और अंत में वो फ्रांस की क्रांति का तत्कालिक कारण बन गया था। यानी कि अब देखो, हम लोग जानते थे कि वहाँ से अमेरिका से ब्रिटेन को खदेड़ने के लिए फ्रांस का जो शासक था वो क्या बोला था कि हम लोग अमेरिका के तरफ से युद्ध लड़ेंगे। और जब अमेरिका युद्ध में जीत गया, इंग्लैंड युद्ध में हार गया, तो अमेरिका में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित होती है? डेमोक्रेटिक, गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था स्थापित होती है। जबकि जो इंग्लैंड उसको विजय करवाने में पार्टिसिपेट करा था, वहाँ पे राजतंत्रात्मक व्यवस्था था, वो भी निरंकुश राजतंत्र था, जनता के ऊपर कोई ध्यान नहीं देता था। तो सोच कर देखो के देखो कि कितना विरोधाभास है। अब देखो बच्चों, हम लोग दे-, देखेंगे कि क्रांति का घटनाक्रम क्या था, यानी कि जो फ्रांस की क्रांति है वो शुरू कैसे हुआ, किस प्रकार कौन-कौन सी घटनाएं होती चली गई। तो जैसा कि आपको पता होगा कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवां को धन की आवश्यकता हुई। इसके लिए उसने क्या किया कि पाँच मई सत्रह सौ नवासी को उसने स्टेट, स्टेट्स जनरल की बैठक बुलाई। इसमें प्रथम एवं द्वितीय स्टेट्स के क्रमशः तीन सौ तीन सौ प्रतिनिधि एवं तृतीय स्टेट्स के 600 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। ठीक है, जो स्टेट्स जनरल था वो तीन भागों में विभाजित था, जिसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय था। तो प्रथम और द्वितीय से कितने मेंबर आए थे? तीन तीन सौ मेंबर आए थे। जबकि जो तृतीय स्टेट्स था उससे कितने, अ, जो मेंबर थे वो पार्टिसिपेट किए थे? 600। अब देखो क्या हुआ इसमें कि तृतीय स्टेट्स ने लोकतांत्रिक सिद्धांत को आधार बना करके सभी प्रतिनिधियों को मत देने का अधिकार दिया। जैसा कि आप जानते हैं कि, अ, हम लोगों का जो पार्लियामेंट है वहाँ पे जब कोई भी डिसीजन लिया जाता है, जब कोई भी नियम बनता है, नियम कानून बनता है, तो उसमें जो गवर्नमेंट होती है वो कोई नियम लाती है कि भाई हम ये नियम पास करवाना चाहते हैं, तो उसके ऊपर क्या होता है, वोटिंग होता है। और वोट जब हो दिया जाता है लोगों के द्वारा, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि जो सांसद चुन करके जाते हैं वो वोटिंग करते हैं और उस वोटिंग का मतलब मेजोरिटी से पास होता है, तब ये समझा जाता है कि हाँ ये नियम बना। उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाता है दोनों हाउस से अप्रूव होने के बाद, और राष्ट्रपति जब सिग्नेचर कर देते हैं तो क्या बन जाता है, नियम बन जाता है। ठीक इसी प्रकार से इतना तो वैल्यू नहीं था फ्रांस में स्टेट्स जनरल का, फिर भी, अ, जो है वो एक मतलब बोला जाए तो, अ, क्या बोलते हैं, औपचारिकता थी। तो इस चीज़ के लिए जो है वो, अ, ये यहाँ पे क्या किया, बैठक आयोजित किया। और जो तृतीय, अ, जो प्रतिनिधि 600 लोगों का था, इन लोगों ने बोला कि भाई सबको बराबर क्या मिलना चाहिए, वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए सभी को। अ, जो है वो अगर कोई डिसीजन राजा के द्वारा लाया जा रहा है कि हम इतना टैक्स बढ़ाएंगे तो उसके ऊपर कोई अप्रूवल होगा तो सबको वोटिंग करेगा और सबको बराबर का अधिकार देना चाहिए। यह राजा जो है यह राजा द्वारा अस्वीकृत हो गया, यानी कि राजा बोला कि नहीं नहीं, सबको यानी कि सबको वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा, आप 600 हैं तो आप 600 लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा, ये बोल करके राजा जो है वो अस्वीकृत कर दिया। तभी तीसरे स्टेट्स के सभी प्रतिनिधि विरोध जताते हुए बाहर निकल गए, बोला कि ठीक है हम लोग 600 है, फिर भी अगर हम लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं देते हैं बराबर का तो हम लोग बाहर निकलते हैं, आप लोगों को जो करना है कीजिए। 20 जून को जब वे अधिवेशन करने के लिए एकत्रित हुए तब उन्होंने देखा कि जिस हॉल में उनका अधिवेशन होने वाला था वहां शाही अंगरक्षकों का पहरा था। अतः सभी तृतीय स्टेट्स के प्रतिनिधि टेनिस कोर्ट में एकत्रित हुए और उन्होंने अपनी सभा को नेशनल असेंबली घोषित किया तथा यह शपथ ली कि राजा की शक्तियों को कम करने वाली संविधान जब तक बनकर तैयार नहीं हो जाता तब तक यह भंग नहीं होगी। अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि देखो एक कोई प्लेस था और वो प्लेस क्या था कि राजा क्या करेगा, राजा क्या करता था, अगर कोई उसको डिसीजन लेना होता था, अगर अनौपचारिक तौर पे ही, तो क्या करता था वो कि आ, मतलब स्टेट्स जनरल का, जनरल स्टेट्स का, स्टेट्स जनरल का बैठक बुलाता था और वहाँ पे सभी प्रतिनिधियों से मतलब मिला जुला करके और क्या कर लेता था, अपना निर्णय जो है वो जारी करवा लेता था। लेकिन जब इन लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं मिला तो इन लोगों ने क्या किया, बहिष्कार किया। और ये जो 600 तृतीय स्टेट्स के जो मेंबर थे वो जब वहाँ पे अपना मीटिंग ऑर्गेनाइज किए, बोले कि ठीक है, वो दोनों लोगों का जब मीटिंग खत्म हुआ तो ये लोग अपना मीटिंग ऑर्गेनाइज करना चाहा, तो वहाँ पे जो शाही अंगरक्षक था, शाही अंगरक्षक कहने का मतलब क्या हुआ कि जो राजा का जो सैनिक था वो बोला कि हम यहाँ पे आपको मीटिंग करने ही नहीं देंगे, अधिवेशन आपको करने ही नहीं देंगे। तो बोला कि ठीक है कोई बात नहीं, टेनिस कोर्ट जो बना हुआ है यानी कि जहाँ पे टेनिस का खेल खेला जाता है, जो टेनिस का मैदान है, वहाँ पे 600 लोगों ने एकत्रित हुआ और उसी को अपना नेशनल असेंबली घोषित कर दिया कि मेरा यही नेशनल असेंबली है, जाओ तुम लोग अगर वहाँ पे स्टेट्स जनरल में बैठने नहीं दोगे तो हम यहीं पे अपने आप को घोषित कर देते हैं कि ये नेशनल असेंबली है। और ये तब तक नेशनल असेंबली रहेगा जब तक कि राजा की शक्तियों को कम करने वाला संविधान बन करके तैयार नहीं हो जाता है, तब तक ये स्टेट जनरल असेंबली भंग नहीं होगा। राजा द्वारा इसे भंग कर सदस्यों को बंदी बना लिया गया। क्या कर लिया गया? राजा द्वारा इसे भंग कर सदस्यों को बंदी बनाने की अफवाह उठी, तभी बहुत बड़ी संख्या में लोग जो है वो इकट्ठा हुए। बोले कि अच्छा देखते हैं राजा जो है वो कैसे आ, आ, मतलब इन लोगों को बंदी बना लेता है, जेल में डालता है। उन लोगों का नेतृत्व मिराबियो और ओबेसियो जैसे नेता कर रहे थे। यानी कि जब ये अफवाह उड़ा कि जो तृतीय स्टेट्स के जो मेंबर है उनको राजा के द्वारा बंदी बना लिया गया है, तब बहुत बड़ी संख्या में जो लोग हैं वहां पे इकट्ठा हो गए टेनिस कोर्ट के पास। और उसका नेतृत्व कौन कर रहा था? तो मिराबियो और ओबेसियो ने कर, ओबेसियो जो है ये दो नेता कर रहे थे, ठीक है। यद्यपि मिराबियो सामंत परिवार का था, फिर भी वह सामंतों के विशेषाधिकारों को समाप्त करने का पक्षधर था। यानी कि जो मिराबियो है वो किस परिवार से आता था? सामंत परिवार से आता था। फिर भी वो चाहता था कि नहीं नहीं ये गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, जो कृषक वर्ग है, जो तृतीय स्टेट्स है, उसके साथ आ, मतलब अन्याय नहीं होना चाहिए, मतलब उसमें भी एक बोले तो भद्र पुरुष था वो, ठीक है।
अब देखो बैसिटल का, बैस्टिल का पतन, बैस्टिल क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। तो देखो क्या करा है कि 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्रांतिकारियों ने पेरिस स्थित राज्य के कारागृह, राज्य का जो कारागृह था, कारागृह कहने का मतलब क्या हुआ, जेल। कारागृह करने का मतलब क्या होता है, जेल, यानी कि जो राजा जिस भी मतलब कैदी को पकड़ता था वो जहां पे रखता था उसको क्या बोलते थे, बैस्टिल बोलते थे। क्या बोलते थे बच्चों, बैस्टिल। और बैस्टिल कहाँ पे था, पेरिस में था। फ्रांस की राजधानी कहाँ थी, पेरिस, तो पेरिस में था। उसको लोगों ने क्या कर लिया, 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को घेर लेता है और बैस्टिल का दुर्ग राजतंत्र के निरंकुशता का प्रतीक था। चार घंटे डेरा डालने के बाद वे जेल का फाटक तोड़ने एवं बंदियों को मुक्त कराने में सफल हुए। बैस्टिल कारागृह की समाप्ति निरंकुश शासन के पतन का प्रतीक था और फ्रांस 14 जुलाई को ही स्वतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। और जिस दिन ये 14 जुलाई को ये बैस्टिल का पतन हुआ था, बैस्टिल जो जेल था उसको इन लोगों ने तोड़ा था, इसीलिए 14 जुलाई को क्या मनाया जाता है, स्वतंत्रता दिवस फ्रांस में मनाया जाता है। और किससे स्वतंत्रता इन लोगों ने लिया था, तो राजतंत्र से, लुई सोलहवां से इन लोगों ने क्या लिया था, स्वतंत्रता हासिल की थी। 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी के बाद लुई सोलहवां नाम मात्र के राजा बना रहा और नेशनल असेंबली देश के लिए अधिनियम बनाने लगी। इसी सभा ने 27 अगस्त सत्रह सौ नवासी को मानव और नागरिकों के अधिकार, the declaration of rights of man and citizen को स्वीकार किया और इस घोषणा के से प्रत्येक व्यक्ति को अपने विचार प्रकट करने और इच्छा अनुसार धर्म पालन करने के अधिकार को मान्यता मिली। यानी कि जो नेशनल असेंबली, ये जो तृतीय स्टेट्स के जो मेंबर लोगों ने क्या किया था, डिक्लेयर किया था, इन्हीं लोगों ने ये नियम कानून बनाना शुरू किया और इसी में से एक घोषणा इन लोगों, ये लोग करते हैं और उस घोषणा का क्या नाम है, the declaration of, the declaration of क्या, किस चीज़ का declaration of rights of man and citizen, यानी कि एक आदमी का क्या अधिकार है और एक सिटीजन का क्या अधिकार है, उसके बारे में इन लोगों ने एक घोषणा पत्र जारी किया। किसने जारी किया, नेशनल असेंबली ने। यानी कि नेशनल असेंबली जो बना था टेनिस कोर्ट पे, उन्हीं लोगों ने नियम बनाना शुरू किया और इसी में से एक डिक्लेरेशन जारी करते हैं जिसको क्या बोलते हैं, the declaration of rights of man and citizen, यानी कि एक नागरिक और एक आदमी का क्या अधिकार होना चाहिए उसके बारे में। और ये लोग ये भी बोले कि प्रत्येक व्यक्ति को अपना विचार, यानी कि वो क्या सोचता है उसके बारे में अपनी उसको प्रकट करने का इच्छा, मतलब अधिकार है और साथ ही साथ वो जिस धर्म को मानना चाहे उस धर्म को मान सकता है, वो उसका व्यक्तिगत अधिकार है। इस प्रकार का घोषणा पत्र जारी किया गया। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के साथ साथ प्रेस और भाषण की स्वतंत्रता भी मानी गई। यानी कि जो नेशनल असेंबली था ये बोला कि प्रेस की तो स्वतंत्रता होगी ही होगी, अगर कोई व्यक्ति भाषण देना चाहता है उसको भी क्या है, स्वतंत्रता है। अब राज्य किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार नहीं कर सकता था तथा वह मुआवजा दिए बिना उसके जमीन पर कब्जा नहीं कर सकता था। माध्यम, मध्यम वर्ग के लिए सबसे महत्वपूर्ण निश्चय वे थे जिसके अनुसार कर का भार सभी वर्गों पर समान रूप से डालने का निश्चय किया गया और सभी को निजी संपत्ति रखने का अधिकार दिया गया। यानी कि हम लोग देखे थे जब स्टार्टिंग में वीडियो को देख रहे थे, जब इस चैप्टर की शुरुआत किए थे तो क्या देखे थे कि जो पहला और दूसरा वर्ग था, यानी कि पादरी और जो कुलीन या सामंत वर्ग जो था, वो टैक्स नहीं देता था। सारा का सारा टैक्स का जिम्मा किसका होता था? कृषकों पे और मध्यम वर्ग के ऊपर होता था। तो जब मध्यम वर्ग, क्योंकि ये जो नेशनल असेंबली बना वो किसका था? मध्यम वर्ग वाला ही था, तृतीय वर्ग वाला ही था। और इन्हीं लोगों ने क्या किया, एक नेशनल असेंबली जारी की और जब इन लोगों ने नियम कानून बनाना शुरू किया तो इन लोगों ने बोला कि सभी के ऊपर टैक्स का भार होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ तृतीय स्टेट्स के ऊपर ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या करा कि फ्रांस के लिए ही नहीं बल्कि पूरे यूरोप के लिए क्रांतिकारी घोषणा अत्यधिक महत्वपूर्ण थी। और सन सत्रह सौ इक्यानवे में नेशनल असेंबली ने संविधान का प्रारूप तैयार कर लिया और जिसमें शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत को अपनाया गया। अब बोलिएगा कि ये शक्ति पृथक्करण का क्या मतलब होता है? शक्ति पृथक्करण का मतलब होता है ये होता है बच्चों, जैसे मान लीजिए कोई आ, सरकार है, ठीक है, ये मान लीजिए कोई सरकार है, तो सरकार के पास क्या है, अगर सारी शक्ति दे दीजिएगा, जैसे नियम बनाने का, उसको लागू करने का, और नियम कानून सही है गलत है, या फिर जनता उसको फॉलो कर रही है कि नहीं कर रही है, उसको दंडित करने का भी अधिकार अगर सरकार के पास हो जाए तो फिर ये तो मतलब सरकार तीनों पावर एक ही एक ही व्यक्ति के पास हो जाए तो कितना मतलब वो निरंकुश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निरंकुश हो जाएगा, मन मुताबिक अपना कार्य करने लगेगा। इसलिए सरकार को नियंत्रित करने के लिए ये किया, व्यवस्था की गई कि शक्ति का पृथक्करण होगा, यानी कि सरकार जो है उसका कार्य क्या होगा, तो नियम बनाने का कार्य होगा, नियम बनाएगी और उससे जुड़ी जो संस्था है, तो नियम बनाने का यानी कि जो इलेक्टेड मेंबर होंगे, जो चुन करके आएंगे, वो सिर्फ और सिर्फ नियम बनाएंगे। और नियम किसके लिए बनाएंगे? जनता की भलाई के लिए। और उस चीज़ को ये तीन भागों में बांटा गया। एक हो गया जुडिशियरी, क्या बोलते हैं, लेजिस्लेचर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, विधायिका। दूसरा हो गया कार्यपालिका और तीसरा होता है न्यायपालिका। तो इन सरकार का जो कार्य है उसका क्या किया गया, पृथक्करण किया गया। और इस तरह फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की क्या होती है, स्थापना होती है। कि क्या होती है बच्चों, संवैधानिक राजतंत्र की स्थापना होती है। अब बोलिएगा कि ये संवैधानिक राजतंत्र क्या है, यानी कि राजा तो है लेकिन राजा तो है लेकिन उसका उसके नीचे क्या है, उसको संविधान के अंडर में रहना है। कैसे रहना है, संविधान के अंडर में। यानी कि पहले जो निरंकुश तरीके से जो कुछ भी चाह रहा था, टैक्स इंपोज कर दिया, नियम लगा दिया अलग अलग तरीके के, यानी किसी से युद्ध कर दिया, तो ये जो राजा के ऊपर कोई नियंत्रण नहीं था। लेकिन अब क्या हो गया, जब संविधान वहां पे लागू हो गया तो ये क्या हो गया कि राजा जो है वो संविधान के अंडर में आ गया और इस व्यवस्था को क्या बोलते हैं, संवैधानिक राजतंत्र बोलते हैं, ठीक है। यद्यपि लुई सोलहवां ने नए संविधान को मान लिया, परंतु मिराबियो की मृत्यु के पश्चात देश में हिंसात्मक विद्रोह की शुरुआत हो गई। विदेशों में भी कुलीन वर्गों के द्वारा संविधान का विरोध किया गया। अप्रैल सत्रह सौ बानवे में नेशनल असेंबली ऑस्ट्रिया प्रसार तथा सेवाएं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। क्रांतिकारी युद्धों ने जनता को काफी कठिनाइयां झेलनी पड़ी और उस समय सभी नागरिकों को मतदान का अधिकार नहीं मिला था। नेशनल असेंबली का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से किया जाना था।
उपरोक्त बातें आलोचना का विषय बन गया था। आलोचकों में प्रमुख जैकोबिन क्लब के सदस्य थे, जिसमें छोटे दुकानदार, कारीगर, घर घड़ीसाज, नौकर, दिहाड़ी मजदूर आदि शामिल थे। जैकोबिन क्लब पेरिस के भूतपूर्व कॉन्वेंट ऑफ सेंट जेकब के नाम पर रखा गया था, जिसका नेता मैक्समिलियन रोबस रोबस्पियर था। अब देखो क्या हुआ कि इन लोगों तो बोल इन लोगों ने तो बोला कि संविधान भी होगा, ये मतलब वोट देने का अधिकार होगा, लेकिन जब इन लोगों ने वोटिंग का अधिकार लाया तो सभी को वोटिंग का अधिकार नहीं मिला, ठीक है। तो इस चीज़ों, इन सभी बातों को जो है वो जैकोबिन एक क्लब था, ठीक है, एक ग्रुप था लोगों का, जिसको क्या बोलते हैं, जैकोबिन क्लब बोलते हैं। तो जैकोबिन जैकोबिन क्लब के जो लोग थे उन लोगों ने क्या किया, इसको इसकी आलोचना की। आलोचना करने का मतलब क्या हुआ कि इसको मतलब बताया कि भाई ये सही नहीं है, आ, मतलब इनकी कमियों को उजागर किया। जैसे और जैकोबिन क्लब के सदस्य कौन होते थे, तो छोटे दुकानदार हो गया, कारीगर हो गया, घड़ीसाज हो गया, नौकर हो गया, दिहाड़ी मजदूर हो गया, इन लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं मिला था, इसलिए लोग क्या कर रहे थे, इन चीज़ों को क्रिटिसाइज कर रहे थे। अब देखो, अब हमें पढ़ना आतंक का राज्य। अब ये आतंक का राज्य कहने का मतलब क्या हुआ, देखो क्या करा कि रॉबस्पियर वामपंथी विचारधारा का समर्थक था। कैसा था बच्चों, वामपंथी विचारधारा का समर्थक था। अतः खाद्य पदार्थों की महंगाई एवं अभाव से नाराज होकर उसने हिंसक विद्रोह की शुरुआत की और आतंक का राज्य स्थापित किया। चौदह महीनों में लगभग सत्तर सत्रह हजार व्यक्तियों पर मुकदमे चलाए गए और उन्हें फांसी दे दी गई। रॉबस्पियर प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का पोषक था। 21 वर्षों से अधिक उम्र वाले व्यक्ति को मतदान का अधिकार देकर चाहे उनके पास संपत्ति हो या ना हो चुनाव करवाया गया। 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे को नवनिर्वाचित असेंबली को कन्वेंशन नाम दिया गया और राजा की सत्ता को समाप्त कर दिया गया। यानी कि पहले जो कॉन्स्टिट्यूशनल राजतंत्र जो था, संवैधानिक राजतंत्र था, उसको रॉबस्पियर ने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। बोला कि कोई राजा वाजा नहीं रहेगा, जितना कुछ भी शासन होगा वो जनता खुद शासन करेगी, ठीक है। और इक्कीस क्या बोलते हैं कि इक्कीस वर्ष से जो भी, जो इक्कीस वर्ष के उम्र से जो भी बड़ा होता था उन सभी को क्या मिला, वोट देने का अधिकार मिला। चाहे उनके पास कोई धन हो, पढ़ा लिखा हो या कुछ भी नहीं हो, फिर भी सभी को क्या है, समान वोट देने का अधिकार मिला। अब देखो क्या हुआ कि देशद्रोह में अब इन लोगों ने क्या किया कि जो रोबस्पियर था वो क्या था, वामपंथी था। इसने क्या किया कि राज, राजा की सत्ता को समाप्त कर दिया। बोला कि फ्रांस में कोई राजा वाजा नहीं रहेगा। और देशद्रोह के अपराध में लुई सोलहवां को मुकदमा चलाया गया और 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को फांसी पर चढ़ा दिया गया और बाद में मेरी अंतोनियत को भी फांसी दे दी गई। आप और यहाँ पे देखिएगा तो रोबस रोबस्पियर द्वारा स्थापित आतंक का राज्य अक्टूबर सत्रह सौ तिरानवे में उत्कर्ष पर था और कन्वेंशन द्वारा राष्ट्र की एकमात्र भाषा फ्रेंच फ्रेंच जो है उसको घोषित किया गया और कानूनों का संकलन कराया गया। उपनिवेशों में गुलाम बनाकर भेजने की प्रथा समाप्त की गई। प्रथम पुत्र को ही उत्तराधिकारी बनाने की प्रथा को भी समाप्त किया गया और राष्ट्र का नया कैलेंडर 22 सितंबर सत्रह सौ बानवे लागू किया गया और इन सभी को रोबस्पियर ने सर्वोच्च सत्ता की प्रतिष्ठा के रूप में स्थापित किया, परंतु ये अस्थायी सिद्ध हुए। उसकी हिंसात्मक कार्रवाइयों की वजह से विशेष न्यायालय ने जुलाई सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में उसे मृत्युदंड दिया। यानी कि रोबस्पियर के द्वारा लुई सोलहवां को मतलब एक तरीके से बोले तो राजा को दंडित करके, देशद्रोह के मुकदमे में दंडित करके लुई सोलहवां को तो इसने फांसी पे लटका दिया और साथ ही साथ उसकी पत्नी को भी। बाद में सत्रह सौ चौरानवे में, में ही जो वहाँ का विशेष न्यायालय था फ्रांस का, उसने भी रॉबस्पियर को मृत्यु दंड दिया। बोला कि तू भी जो कर रहा है वो गलत है, जिस तरीके से तुम हिंसात्मक कार्रवाई कर रहे हो ये भी क्या है, गलत है। तो रोबस्पियर को भी मृत्यु दंड मिला। उसके बाद सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में नया संविधान बनाया गया, जिसने फ्रांस में गणतांत्रिक शासन की शुरुआत की। आगे चलकर नेपोलियन बोनापार्ट ने स्वयं को इस गणराज्य का प्रधान घोषित कर अपनी विधि संहिता लागू की। उसके सुधार कार्यों ने तत्कालीन फ्रांस के उत्थान में काफ़ी सहयोग प्रदान किया था। तो नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का राजा था, तो कहाँ का शासक था, तो वो भी फ्रांस का ही था। अब देखिए, जब फ्रांस की क्रांति हो गई तो क्रांति के क्या-क्या परिणाम हुए उसके बारे में देख लेते हैं। यानी कि जब फ्रांस की क्रांति हुई तो उसके क्या-क्या परिणाम हुए, तो देखो पुरातन व्यवस्था का क्या हो गया, अंत हो गया। यानी कि जो पहले से चली आ रही थी व्यवस्था उसका क्या हो गया, अंत हो गया। फ्रांस की क्रांति ने ही वहाँ की पुरातन व्यवस्था को समाप्त कर आधुनिक युग को जन्म दिया, जिसे स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व, और इंग्लिश में बोलते हैं लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी। ये सारा जो टर्म है वो भारतीय संविधान में भी है, ठीक है, लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी। तो ये पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में जो लिबर्टी है, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी वाला जो शब्द है वो किस देश के संविधान से लिया गया है, तो वो फ्रांस के संविधान से लिया गया है। ये क्योंकि ये जो वर्ड है वो कहाँ पे सबसे पहले यूज किया गया था, फ्रांस में यूज किया गया था लोगों के लिए, ठीक है। इससे प्रोत्साहन मिला और सामंतवाद का अंत हो गया। नया संविधान बना जब फ्रांस में, धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। यानी कि जब फ्रांस की क्रांति खत्म हुई उसके बाद उसका जो परिणाम हुआ, उस परिणाम के तहत फ्रांस जो है वो क्या बना, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। अब बोलिएगा कि सर ये धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है, यानी धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब क्या होता है, तो ऐसा राज्य जिसका अपना कोई धर्म ना हो उसको क्या बोलते हैं, धर्मनिरपेक्ष राज्य। जैसे अगर बोले कि भारत कौन सा राज्य है, किस प्रकार का राज्य है, क्या धार्मिक राज्य है या फिर धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो भारत भी जो है वो एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। मतलब कि भारत का कोई अपना धर्म नहीं है। जैसे अगर बोलिएगा पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान जो है एक धार्मिक है, इस्लामिक कंट्री बोला जाता है। यानी कि पाकिस्तान बोला कि हमारे देश का जो धर्म है वो इस्लाम है। बांग्लादेश जो है वो भी एक इस्लामिक देश है, ठीक है, आ, तो ये बोलते हैं, ठीक है। और भारत जो है वो क्या है, अपने आप को बोलता है कि हम धर्मनिरपेक्ष राज्य हैं, यानी कि देश का कोई अपना धर्म नहीं है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष राज्य। तो फ्रांस भी क्या बना, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बना। और आप देखिएगा कि इस क्रांति ने राज्य को धर्म से अलग कर धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की। धार्मिक क्षेत्र में बुद्धिवाद का उदय हुआ और जनता को धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की गई, यानी कि कोई भी धर्म को फॉलो करने वाला जो लोग है वो आराम से फ्रांस में रह सकता है, ठीक है। जनतंत्र की स्थापना हुई। क्या हुई बच्चों, जनतंत्र। जनतंत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी।
डेमोक्रेसी भी बोलते हैं, ठीक है। डेमोक्रेसी मतलब जनतंत्र। तो जब फ्रांस की क्रांति हुई तो फ्रांस में क्या आया? फ्रांस की क्रांति का परिणाम क्या हुआ? जनतंत्र की स्थापना, यानी कि फ्रांस में डेमोक्रेसी आया। फ्रांस की क्रांति ने राजा के दैवी अधिकार के सिद्धांत को समाप्त किया और जनतंत्र की स्थापना की। व्यक्ति की महत्ता बढ़ी, यानी कि कोई इंडिविजुअल व्यक्ति है उसका महत्व बढ़ा। फ्रांस की नेशनल असेंबली ने पहली बार व्यक्ति के महत्ता पर बल दिया और नागरिकों के मौलिक अधिकारों एवं कर्तव्यों की घोषणा की। बोला कि भाई अगर कोई इस देश का नागरिक है उसका कुछ न कुछ मौलिक अधिकार है और उस अधिकार को कोई वंचित नहीं कर सकता है, या चाहे वो सरकार हो चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, उसके मौलिक अधिकारों और उसके कर्तव्यों को कोई छीन नहीं सकता है। तो ये बोला गया, ठीक है। उसके बाद देखिएगा तो समाजवाद का प्रारंभ होता है। क्या होता है बच्चों? समाजवाद का प्रारंभ होता है। फ्रांस की क्रांति ने समाजवादी प्रवृत्तियों को भी बल दिया। जैकोबिन्स ने सामान्य जनता के अधिकारों की रक्षा एवं अमीरों की जगह गरीबों का पक्ष लिया। उनके राजनीतिक अधिकारों की भी घोषणा की गई, यानी कि जो गरीब लोग थे जिनके पास संसाधन की कमी थी उन लोगों को भी बढ़ावा देने के लिए सरकार ने क्या किया, काम किया। वाणिज्य व्यापार में वृद्धि हुआ। क्रांति के फलस्वरूप गिल्ड प्रथा, प्रांतीय आयात तथा अन्य व्यापारिक प्रतिबंध प्रतिबंध है वो व्यापारियों पर से हटा दिए गए और जिससे वाणिज्य और व्यापार का विकास हुआ। यही कारण था कि उन्नीसवीं शताब्दी में व्यापार के क्षेत्र में फ्रांस इंग्लैंड के बाद द्वितीय स्थान पर था। अब देखिएगा कि और क्या परिणाम हुआ, तो दास प्रथा का उन्मूलन हो गया। क्या हो गया बच्चों? दास प्रथा का उन्मूलन। अब बोलिएगा कि सर ये दास प्रथा क्या होता है, तो देखो बच्चों क्या करा है कि जो, जो भी जैसे इंग्लैंड हो गया और जो इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, हम लोग जानते हैं कि ये अलग अलग क्षेत्रों पे जाकर के क्या करते थे, शासन करते थे। क्या करते थे बच्चों? अलग अलग क्षेत्रों में, जैसे मान लीजिए फ्रांस जो है वो अफ्रीकी कंट्रीज के, के पास जाकर के क्या करता था, शासन करता था, ठीक है। अफ्रीकी देशों में जाकर के ये क्या करते थे, शासन करते थे। इंग्लैंड वाला इंडिया के ऊपर शासन करता था। अब देखो क्या करता था ये कि वहाँ के बाज़ारों में, ये यूरोपीय बाज़ारों में लोगों की कमी थी, मजदूरों की कमी थी, तो फ्रांस क्या करता था, फ्रांस आप देखिएगा, फ्रांस क्या करता था, यहाँ पे फ्रांस है, ठीक है, और यह है इंग्लैंड, ठीक है, ये वाला इंग्लैंड है। तो फ्रांस क्या करता था, फ्रांस का ज़्यादातर जो अधिकार था वो अफ्रीकी देशों के ऊपर था। तो यहाँ से मजदूरों को उठाता था, खरीदता था और ले जाकर के यूरोपीय मार्केट में बेच देता था। कोई भी व्यक्ति अगर किसी को कार्य करवाना है तो ये इसको पकड़ पकड़ के यहाँ से लाता था और ले जा कर के यहाँ पे बेच देता था। बाद में ये इसका मालिक हो जाता था। जो कोई भी यूरोपीय व्यक्ति फ्रांस के लोगों से, शासकों से खरीदता था, अधिकारियों से, और इसको अपने तरीके से काम करवाता था, ठीक है। तो ये जो प्रथा थी इसको क्या बोलते थे, दास प्रथा। क्या बोलते थे बच्चों? दास प्रथा बोलते थे। तो जब फ्रांस की क्रांति हो गई तो सोच करके देखो कि फ्रांस की, के जो लोग हैं वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना चाहते हैं। तो क्या ये और भी जो लोग हैं उनको तो मतलब जो बाहरी लोग हैं तो क्या अपने लिए ही सिर्फ रखेंगे, आ, मतलब अप, अपने लिए ही सिर्फ बोलेंगे कि नहीं नहीं मुझे जो है वो आ, ये चाहिए, आज़ादी चाहिए।
लेकिन अगर जब बात आएगी कि और भी जो लोग हैं, मतलब जो उपनिवेशों से लोगों को लाया जा रहा है, तो ये भी एक तरीके से क्या अमानवीय व्यवहार था। तो इस चीज़ों के प्रति जो है वो फ्रांस के संविधान में व्यवस्था की गई कि अब क्या किया जाएगा, दास प्रथा का उन्मूलन किया जाएगा। क्या किया जाएगा बच्चों, दास प्रथा का उन्मूलन किया जाएगा। और इस क्रांति ने फ्रांस में दास प्रथा का उन्मूलन किया। सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में कन्वेंशन ने दास मुक्ति कानून पारित किया, यद्यपि आगे चलकर इसे नेपोलियन द्वारा समाप्त कर दिया गया और अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में अंतिम रूप से फ्रांसीसी उपनिवेशों से दास प्रथा का उन्मूलन किया गया। बाद में जब नेपोलियन बना तो बोला ये गलत नियम है, दास प्रथा रहना चाहिए, नहीं तो हम लोगों का वर्चस्व कैसे चलेगा। तो इस चीज़ को भी जो है वो नेपोलियन ने अपनाया था। इस कानून को जो सत्रह सौ चौरानवे में बना था उसको रद्द करके बाद में जब नेपोलियन का हटता है वहाँ पे, तो फिर अठारह सौ अड़तालीस में पूरी तरीके से फ्रांस से दास प्रथा का उन्मूलन हो जाता है। सरकार पर शिक्षा का उत्तरदायित्व आया, यानी कि फ्रांस में अभी तक चर्च शिक्षा का प्रबंध था, अब इसकी जिम्मेवारी सरकार पर आ गई और परिणाम स्वरूप पेरिस विश्वविद्यालय तथा कई शिक्षण संस्थान एवं शोध संस्थान जो है वो फ्रांस में खोले गए। उसके बाद क्या हुआ कि राष्ट्रीय कैलेंडर आया। फ्रांस में एक नया राष्ट्रीय कैलेंडर लागू किया गया जिसे ऋतुओं के आधार पर बारह महीनों में बांटा गया और उसका नया नाम था ब्रूमेयर, थॉर्म, थॉर्मिडार आदि रखा गया। ठीक है, महिला आंदोलन भी हुआ। फ्रांस के समाज में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से फ्रांस की क्रांति में जो है महिलाएं भी सम्मिलित हुई और इन्हें the society of revolutionary and republican women कहा जाता था। वीमेन नामक संस्था का गठन किया जिसमें ओलंप दे गुज नाम की नेत्री की अहम भूमिका थी। इनके नेतृत्व में महिलाओं को पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार की मांग को स्वीकार कर लिया गया था। ठीक है, परंतु राजनीतिक अधिकार जो शुरू में नहीं मिल पाए। फ्रांस की क्रांति ने महिलाओं को अपने अधिकारों के प्रति सजगता का पाठ पढ़ाया, जिसके कारण आगे चल करके आगे चलकर वर्षों तक महिलाओं का आंदोलन चलता रहा। परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में फ्रांस की महिलाओं को महिलाओं ने मताधिकार प्राप्त करने में सफलता हासिल की। ठीक है, अब देखिएगा अन्य देशों पर क्रांति का प्रभाव। अब देखो जब फ्रांस में क्रांति हुई तो इसके बारे में जब लोगों को पता चलेगा तो ये जो है वहाँ के अलग-अलग देशों के नागरिकों को जब पता चलेगा तो वो लोग क्या किए, आंदोलन किए। ठीक है, तो इस किस प्रकार से प्रभाव रहा इसके बारे में बच्चों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर। और अगर आप इस चैनल पे नहीं हुए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए किए हैं बच्चों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।